Friends, welcome to my channel. आज हम अफगानी सलवार यानी कि छोटे बेबी के लिए अफगानी सलवार की कटिंग कैसे करते हैं ये देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये कपड़ा लिया है। इससे पहले वीडियो में मैंने इसके ऊपर का जो टॉप था इसकी कटिंग आपको दिखाई है। तो यहाँ पे मैंने ये सवा दो मीटर कपड़ा लिया था और उसमें मैंने ये छोटे बच्चे के लिए पहले एक टॉप की कटिंग की है और बचे हुए कपड़े में हम ये अफगानी सलवार जो है वो बनाते हैं। अभी यहाँ पे हमें क्या करना है, जैसे कपड़े को, ये बचा हुआ कपड़ा है हमारा, कपड़े को हमने क्या किया है, एक बार इस तरह से फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पे हमने पहले एक बार फोल्ड किया था, वापस दोबारा फोल्ड किया है। दोबारा फोल्ड करने के बाद यहाँ के हमने डबल फोल्ड किया है। पहले हमें सलवार की लंबाई लेनी है, यहाँ पे हमें लंबाई लेनी है। तो लंबाई को कैसे लेते हैं, जैसे पांच इंच ऊपर के साइड में हम छोड़ देंगे क्योंकि ऊपर के साइड में हमारा ये बेल्ट आएगा, ये छोटे बच्चे के लिए है। तो यहाँ पे हमारी सलवार की तैयार लंबाई है हमारी अट्ठाईस इंच। हम अट्ठाईस इंच पे एक मार्किंग कर लेते हैं और उस इसमें हमें एक इंच प्लस करना है, यानी कि उनतीस इंच हम ले लेते हैं। तो यहाँ पे जो उनतीस इंच लिया है तो यहाँ पे हम एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसे हमें कट करना है। ऊपर के साइड में हमारा बेल्ट आएगा। अभी यहाँ पे हमने ये लंबाई ली। लंबाई लेने के बाद यहाँ पे हमें आसन लेना है। आसन जो है वो लेंगे हम सात इंच पे। सात इंच पे हम आसन ले लेते हैं। यहाँ पे हमने चौड़ाई ली। घेरा जो है कपड़े में जितना हमने घेरा बैठा है उतना ही हमने घेरा लिया है। जैसे वन साइड जो है फोर्थ, इसका फोर्थ भाग लिया हमने बारह इंच और सात इंच पे हमने ये बॉटम लिया, सॉरी आसन लिया है। और यहाँ पे हमें आसन बॉटम लेना है। अभी अफगानी सबका सलवार जब हम बनाते हैं तो इसको इसे ऊपर के साइड में भी प्लेटें आती है और नीचे के साइड में भी प्लेटें आती है। तो बॉटम के ऊपर जो प्लेटें आती है उसके लिए हमें ज़्यादा कपड़ा लेना पड़ता है, क्योंकि जब सिंपल सलवार सिलते हैं तो उसके लिए जितना हमारा बॉटम होगा उसमें आपको सिलाई मार्जिन के लिए एक इंच ही लेना पड़ता है। जैसे सात इंच बॉटम होगा तो आपको आठ इंच लेना है, छः इंच बॉटम होगा तो आपको सात इंच यानी कि एक इंच प्लस करना है। लेकिन इसमें क्या हो जाता है, जब हम अफगानी सलवार बनाते हैं तो जितना आपका कपड़ा होगा उसके हिसाब से आप ये अफगानी सलवार बना सकते हैं। तो नीचे प्लेटें भी अपने हिसाब से, अभी छोटे बच्चे के लिए है इसलिए ये जैसे जितना भी कपड़ा बचा है उतना हमने लिया है। तो अभी यहाँ पे हमें क्या करना है, जैसे ऊपर के साइड में हमने एक साइड जो है ये बारह इंच लिए है और यहाँ पे हमें बॉटम जो है यहाँ पे बॉटम जो है ये हम आठ इंच लेंगे, क्योंकि बॉटम पे बॉटम के ऊपर भी हमें ये प्लेटें आएगी, आधा इंच सिलाई में चली जाएगी। और वन फोर्थ लिया हमने, बॉटम का वन फोर्थ जो है वो लिया हमने आठ इंच। अभी यहाँ पे हमें क्या करना है, जैसे ये आसन लिया इसे हमें इस तरह से इसको कट करना है। इस तरह से हम इसको कट करेंगे। अभी ये जो है ये हमारा यहाँ तक आसन आएगा और यहाँ पे हमारे ये जो सिलाई आएगी, यहाँ पे हमने ये तिरछा ये नीचे के साइड में भी घेरा ज्यादा लिया है और ऊपर के साइड में लिए, लिया है, इसीलिए ये हमारा जो कट है ये थोड़ा इस तरह से दिखाई देता है। तो ये जो आप इस तरह से भी कट कर सकते हैं। अभी यहाँ पे हमने ये नीचे के साइड का घेरा जो है वो बनाया है। अब यहाँ पे हमें क्या करेंगे, इस इस तरह से इसके साइड में भी ये प्लेटें आएगी और ऊपर के साइड में भी हमारी ये प्लेटें आएगी। तो अपोजिट साइड से प्लेटें आएगी, जैसे इस साइड में हम इस तरफ करेंगे तो इस साइड में हमें इस तरफ करनी है, तो अपोजिट साइड से हमें इसकी प्लेटें आएगी। अभी यहाँ पे हमें इसके ऊपर का बेल्ट है वो निकालना है। अभी यहाँ पे हमने ये कपड़े को इस तरह से डबल लिया है। ये हमारा बचा हुआ कपड़ा है, जैसे सलवार की जो कटिंग हमने की थी इसमें से हमारा ये कपड़ा बच गया है। अभी यहाँ पे हमारे बेल्ट की चौड़ाई, यानी कि ये डबल कपड़ा हमने लिया है, बेल्ट की चौड़ाई हमारी अठारह इंच, इसमें हमें एक इंच प्लस करना है। ये सिलने के लिए हमारा चला जाएगा, यानी कि उन्नीस इंच हमने लिया है। बेल्ट की लंबाई लेंगे हम साढ़े सात इंच पे, यहाँ पे हम साढ़े सात इंच हम लंबाई ले लेते हैं। अभी यहाँ पे हमें इसकी कटिंग करनी है। इस तरह से हमने ये बेल्ट की कटिंग की है। और यहाँ पे हमने ये अफगानी सलवार जो है इसकी कटिंग मैंने आपको दिखाई है। आपको मैं इसकी stitching भी बताऊंगी। तो इसकी कटिंग मैंने अब इससे इससे पहले वीडियो में मैंने इसके ऊपर का जो टॉप था इसकी कटिंग मैंने आपको दिखाई थी। अब इसकी सलवार की जो कटिंग है वो मैंने आपको दिखाई है। अब दोनों टॉप और कुर्ती की कुर्ती की और सलवार की stitching कैसे करनी है ये भी मैं आपको अगले वीडियो में दिखाती हूँ। तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.